हेलो दोस्तों, @online study में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों आज हम बिहार एसएससी के बारहवें एपिसोड यानी कि बारहवें सेट का जो है वीडियो करेंगे, तो जिसमें कि आपका जो है चौबीस बारह दो हज़ार बाईस के ये फर्स्ट शिफ्ट में आपका पूछा गया क्वेश्चन है। तो चलिए दोस्तों बिना देरी किए हुए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, सबसे जो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर कि स्तनधारियों में स्तनधारियों में जो लिंग क्रोमेटिन या वार बॉडी जो होते हैं उनका उदाहरण क्या है कि स्तनधारियों में लिंग क्रोमेटिन या वार बॉडी जो होते हैं उनका जो उदाहरण है वो क्या है, तो आपका जो वैकल्पिक हेटेरोक्रोमेटिन है वही उसका उदाहरण है। स्तनधारियों में जो लिंग क्रोमेटिन या वार बॉडी होते हैं उनका उदाहरण कौन सा है, तो आपका वैकल्पिक हेटेरोक्रोमेटिन जो है आपका बी जो है बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि उस मॉडल का नाम बताइए, उस मॉडल का जो है नाम बताइए जिस पर भारत की दूसरी पंचवर्षीय योजना जो है आधारित है। कि उस मॉडल का नाम बताइए जिस पर भारत की जो दूसरी पंचवर्षीय योजना है वो आधारित है। तो आपका महालनोबिस जो मॉडल है वो जो है दूसरी पंचवर्षीय योजना पर आधारित है। तो आपका ऑप्शन ए जो है बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर कि समान वायुदाब वाले स्थलों को, कि समान वायुदाब वाले स्थलों को जोड़ने वाली रेखाओं को क्या कहा जाता है? कि समान वायुदाब वाले स्थानों को जोड़ने वाली रेखा यानी कि समान वायुदाब वाले स्थलों को जोड़ने वाली जो रेखा कहते हैं उसे समदाब रेखा कहते हैं। तो समदाब यानी कि सभी स्थानों पर सम, सब समान दाब, तो आपका ऑप्शन डी जो है बिल्कुल करेक्ट है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, अगला जो क्वेश्चन है कि जो है कि को, कोरिओलिस बल तथा कोरिओलिस बल तथा जो दाब प्रवणता होता है उसको संतुलन बनाने, संतुलन से उत्पन्न आपका जो क्वेश्चन है कि कोरिओलिस तथा बल तथा दाब प्रवणता बलों में संतुलन से उत्पन्न जो समदाब रेखाओं जो समांतर पवने है वो क्या है कि कोरिओलिस बल तथा दाब प्रवणता बलों में जो संतुलन से उत्पन्न समदाब रेखाओं के जो समांतर पवने हैं उसे क्या कहते हैं, तो दोस्तों उसे जो है भूमिक्षेपी, भूमिक्षेपी पवन के नाम से जाना जाता है। तो आपका ऑप्शन ए जो है बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि अगला जो क्वेश्चन है कि बंगाल में जो है, अगला जो क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर कि बंगाल में पागलपंथी आंदोलन का संस्थापक जो था वो कौन था? कि बाग बंगाल में जो है पागलपंथी आंदोलन का जो संस्थापक नेता था वो आपका करमसाव था। बंगाल में जो पागलपंथी आंदोलन का जो संस्थापक था आपका क्रमशः था। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि भारत की अंतर्राष्ट्रीय स्थलीय सीमा जो है किसने, कितने देश से स्पर्श कर रहे हैं? भारत की जो अंतर्राष्ट्रीय स्थलीय सीमा को कितने देश स्पर्श कर रही है? तो भारत की जो अंतर्राष्ट्रीय स्थलीय सीमा जो है सात देश को स्पर्श कर रही है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि चीन की जो है वो भाषा क्या है? आपका जो क्वेश्चन है कि चीन की भाषा क्या है, तो चीन की भाषा जो है आपका मंदारिन जो है चीन की भाषा है। तो आपका ऑप्शन डी जो है बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि आप अगला जो क्वेश्चन है कि इंटरनेल इंटरनेशनल बुकर प्राइज 2022 जो है किनके द्वारा जीता गया था? कि इंटरनेशनल बुकर प्राइज जो है 2022 किसके द्वारा जीता गया था? तो आपका जो गीतांजलि श्री है उसके द्वारा इंटरनेशनल बुकर प्राइज जो है 2022 में जीता गया था। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि उत्तरी गोलार्ध में प्रति चक्रवात, उत्तरी गोलार्ध में प्रति चक्रवात में पवन संचरण की दिशा जो होती है वो कौन सी दिशा होती है? तो उत्तरी गोलार्ध में प्रति चक्रवात में पवन संचरण की जो दिशा होती है घड़ी घड़ी की सुई के दिशा के यानी कि क्लॉकवाइज में होता है, घड़ी के क्लॉकवाइज में होता है। तो आपका ऑप्शन जो डी जो है बिल्कुल सही है। अगला जो क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर कि बिहार निम्नलिखित में बिहार का ऐसा कौन सा जिला है जहां फलों का बड़ा उत्पादक जो है जिला है? निम्नलिखित में बिहार का वह कौन सा जिला है जहां की फलों का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो आपका जो मुजफ्फरपुर जिला है वहां पे जो है फलों का बड़ा उत्पादक है। तो आपका ऑप्शन डी जो है बिल्कुल करेक्ट है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि वुड्स डिस्पैच जो है किससे संबंधित है? कि वुड्स डिस्पैच जो है किससे संबंधित है? तो आपका वुड्स डिस्पैच जो संबंधित है शिक्षा सुधार से संबंधित है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि 2024 का ओलंपिक कहाँ आयोजित आयोजित होगा? कि 2024 का अगर ओलंपिक होता है तो कहाँ आयोजित होगा? आपका जो फ्रांस है आपका पेरिस में है, कहाँ पे? पेरिस में जो है 2024 का ओलंपिक जो है आयोजित किया जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि किस तत्व का जो है किस तत्व तक अष्टक का नियम लागू पाया गया? किस किस तत्व तक जो है अष्टक का नियम लागू किया गया है? तो आपका कैल्शियम जो है जिनकी परमाणु संख्या कितनी है 20 जो है उस तत्व तक जो है अष्टम का अष्टक का जो नियम होता है वो क्या किया गया, लागू किया गया। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि प्रथम जो है संशोधन अधिनियम जो उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था उसके तहत क्या हुआ था? तो नौवीं अनुसूची को संविधान में जोड़ा गया था। तो प्रथम संशोधन अधिनियम, संशोधन दोस्तों वही होता है कि अगर कुछ त्रुटि है तो उसको संशोधन करके फिर से लागू किया जाए। तो प्रथम संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन में जो हुआ था, उन्नीस सौ इक्यावन में जो हुआ था नौवीं अनुसूची को क्या किया गया था, जोड़ा गया था। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि जल के पोषक, कि जल के जो पोषक होते हैं, कि जल के जो पोषक वृद्धि होते हैं, जल के जो पोषक वृद्धि द्वारा झील का जो प्राकृतिक काल प्रभाव न दर्शाने की क्रिया को क्या कहते हैं? आपका जो क्वेश्चन है कि जल के पोषक समृद्धि द्वारा झील का जो प्राकृतिक काल प्रभावन होता है दर्शाने की क्रिया को सुपोषण के नाम से जाना जाता है। कि जल के पोषक समृद्धि द्वारा झील का जो प्राकृतिक काल प्रभावन दर्शाने की क्रिया को सुपोषण कहा जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि कौन सी टीम जो है सबसे ज़्यादा आईपीएल टाइटल जीती है? कि कौन सी सबसे ज़्यादा जो टीम है जिसने कि सबसे ज़्यादा जो है आईपीएल टाइटल जीती है? तो आपका मुंबई इंडियंस जो है सबसे ज़्यादा टीम आईपीएल जो है टाइटल जीतने वाली है। तो कौन सी टीम? मुंबई जो है आपका इंडियंस। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि राज्यपाल एवं राज्यपाल एवं मंत्री परिषद के बीच संवाद के प्रमुख तंत्र के रूप में मुख्यमंत्री के कर्तव्यों का जो उल्लेख है किस अनुच्छेद में है? कि राज्यपाल एवं मंत्री परिषद के बीच संवाद के प्रमुख तंत्र के रूप में मुख्यमंत्री के जो कर्तव्य का उल्लेख है तो अनुच्छेद अनुच्छेद जो है एक सौ सड़सठ में ऐसा उल्लेख किया गया है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि भारत के संविधान में जिसमें कि दसवीं अनुसूची को कब जोड़ा गया था? कि भारत में जो है संविधान में दसवीं अनुसूची को 1985 में बानवे यानी कि 1985 में बावन में संशोधन के द्वारा दल बदल अधिनियम जोड़ा गया था। कि भारत के संविधान में दसवीं अनुसूची को जो जोड़ा गया था दल बदल अधिनियम 1985 में बावन संशोधन अधिनियम द्वारा। अगला जो क्वेश्चन है, अगला जो क्वेश्चन है कि रोज रोग जो है स्लीपद डैश का एंड एलिफेंटिएसिस का कारक क्या है? कि रोज रोग जो होता है स्लीपद एंटीफेस एंटीफेसियस का जो कारक है आपका बुचेरेरिया है। आपका जो है बुचेरेरिया जो है रोग सलिपद का कारक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बंगला सरकार को मान्यता कर बंगला सरकार को मान्यता प्राप्त करने वाला प्रथम देश कौन था? कि बंगला जो है कि बांग्लादेश जो है सरकार को मान्यता प्रदान करने वाला जो आपका प्रथम देश था वो क्या था? भारत था। कि बांग्लादेश सरकार को मान्यता प्रदान करने वाला जो प्रथम देश था वो कौन था? आपका जो है भारत था। अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं कि हमारे शरीर में हमारे शरीर की दैनिक जो है हमारे शरीर की दैनिक दर 24 घंटे के लिए नियमन एक महत्वपूर्ण कार्य कौन कौन से हार्मोन करते हैं और श्रवण जो है किस ग्रंथि से होता है? तो आपका मिलेटोनिन और पिनिलियर ग्रंथि द्वारा ऐसी क्रिया होती है कि हमारे शरीर के दैनिक लय जो है 24 घंटे के नियमन का एक महत्वपूर्ण कार्य कौन सा हार्मोन करता है और कौन सा श्रवण किस ग्रंथि से होता है? तो आपका मिलेटोनिन पिनिलियर ग्रंथि करता है। तो आपका ऑप्शन सी जो है बिल्कुल करेक्ट है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि भारत के महान्यायवादी से संबंधित कि भारत के महान्यायवादी से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तो वो भारत सरकार को विधि संबंधित विषयों पर सलाह देता है। आपका जो केवल दो है वो बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि अगला जो क्वेश्चन है कि प्रकाश के अवयवी वर्णों में विभाजन को क्या कहते हैं? कि प्रकाश के अवयवी वर्णों में विभाजन को क्या कहते हैं? तो अवयवी अवयवी विभाजन को विक्षेपण कहते हैं। तो आपका ऑप्शन सी जो है बिल्कुल करेक्ट है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में किस शब्द को ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस ने है, निम्नलिखित में किस शब्द को ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस द्वारा बिल्डन वर्ल्ड ऑफ the year 2021 किया गया था? कि पर आपका जो क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से, कि निम्नलिखित में से जो है किस शब्द का ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस द्वारा विल्ड्रन वर्ल्ड ऑफ the year 2021 में सम्मान ज्ञात किया गया था? तो आपका एंग्जाइटी के द्वारा एंग्जाइटी को यह क्या किया गया था, विल्ड्रन ऑफ द ईयर पर इसको सम्मानित किया गया था। तो आपका ऑप्शन बी जो है बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर कि निम्नलिखित में ऐसा कौन सा देश जो है, निम्नलिखित में कौन सा देश जो है क्षेत्र के परिवहन के सकल मूल्यवर्धन में सर्वाधिक योगदान करता है? कि निम्नलिखित में कौन सा क्षेत्र है जो देश के परिवहन के सकल मूल्यवर्धन में सर्वाधिक योगदान करता है? तो आपका जो रेलवे है वो जो है देश के परिवहन के सकल मूल्यवर्धन में सर्वाधिक योगदान करता है। तो आपका रेलवे जो है बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर कि आपका जो क्वेश्चन है कि पंचायतों की शक्तियाँ, कि पंचायतों की शक्तियाँ प्राधिकार तथा उत्तरदायित्व का जो प्रावधान किया गया है तो अनुच्छेद 243 का 6 में किया गया है। कि पंचायतों की शक्तियां, प्राधिकार तथा उत्तरदायित्व का जो प्रावधान किया गया है अनुच्छेद 243 के 6 में किया गया है। तो आपका ऑप्शन सी जो है बिल्कुल करेक्ट है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि म्यांमार जो है उसका पुराना नाम क्या था? कि म्यांमार जो है उसका जो पुराना नाम था वो बर्मा। आपका ऑप्शन ए जो है बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि अवतल दर्पण के परावर्तक पृष्ठ के जो व्यास होते हैं एवं उनकी फोकस दूरी के बीच में जो संबंध होता है, कि अवतल दर्पण के परावर्तक पृष्ठ के व्यास एवं उनकी जो फोकस दूरी के बीच संबंध होता है डी ई बराबर फोर अप, डी बराबर four up, D up, D बराबर आपका जो फोर अप है बिल्कुल सही है। आपका जो अगला क्वेश्चन है कि डैश का सबसे उदाहरण जो है, डैश का सबसे अच्छा उदाहरण जो है मध्य अटलांटिक कटक है। कि डैश का सबसे अच्छा जो उदाहरण है, कि डैश का सबसे अच्छा जो उदाहरण है मध्य अटलांटिक कटक है। तो आपका अपसारी सीमा जो है मध्य अटलांटिक जो है कटक है सबसे अच्छा उदाहरण। तो आपका ऑप्शन ए, ए जो है बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि ऋषि सुनक जी जो थे नए प्रधानमंत्री है, कहाँ के प्रधानमंत्री है? ऋषि सुनक जी जो है नए प्रधानमंत्री है, यो हाल ही में यूके प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है। तो आपका ऑप्शन ए जो है बिल्कुल, आपका ऑप्शन सी जो है, सॉरी दोस्तों, आपका ऑप्शन सी जो है बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर कि निम्नलिखित में कौन जो है वो क्रिस्टलिया है, कि निम्नलिखित में कौन जो है आपका ओ क्रिस्टलिया है। तो आपका जो कांच है वो हमेशा दोस्तों क्या है आपका ओ क्रिस्टलिया है। तो आपका ऑप्शन बी जो है बिल्कुल सही है। अगला जो क्वेश्चन है कि पुस्तक अनफिनिश्ड ए मेमोआर की लेखिका जो है कौन है? द पुस्तक अनफिनिश्ड ए जो है मेमोआर की लेखिका जो है प्रियंका चोपड़ा जोनस है। तो आपका ऑप्शन सी जो है बिल्कुल करेक्ट है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि कजाकिस्तान की राजधानी जो है क्या है? तो कजाकिस्तान की राजधानी जो है आपका अस्ताना है। कजाकिस्तान की जो राजधानी है वो आपका अस्ताना जो है बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर कि भारत में मिड डे मील जो योजना है कब प्रारंभ की गई थी? कि भारत में मिड डे मील की योजना जो है कब प्रारंभ की गई थी? तो पंद्रह अगस्त, पंद्रह अगस्त जो है पंद्रह अगस्त 1995 में मिड डे मील यानी कि आपके स्कूल में छः से चौदह से छः से चौदह वर्ष के बच्चे को स्कूल में जो है क्या दिया जाता है खाना, उसी को मिड डे मील के नाम से जाना जाता है। तो आपका पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे से प्रारंभ की गई थी। अगला जो क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, अगला जो क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, अगला जो क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में जो है, निम्नलिखित में किस कहवा का जो किस्म का उत्पादन जो है भारत में सबसे अधिक होती है? कि निम्न में से किस कहवा की किस्म का उत्पादन जो होता है भारत में सबसे अधिक होता है? तो आपका अरेबिका जो है कि कहवा की किस्म है जो भारत में सबसे अधिक उत्पादन होता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि भारत में राष्ट्रीय पहला, भारत में स्थापित राष्ट्रीय जो पहला उद्यान है वो कहाँ पे है? तो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क जो कि कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में है। जिम कॉर्बेट नेशनल उद्यान जो है आपका मध्य प्रदेश में है। तो आपका ऑप्शन बी जो है बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, अगला जो क्वेश्चन है कि दिल्ली के लाल किले में मोती मस्जिद का जो निर्माण बनवाया था किसने किया था? कि दिल्ली के लाल किले में मोती मस्जिद का जो निर्माण किया था वो औरंगजेब ने किया था। और औरंगजेब ने सिखों के नौवें गुरु तेग बहादुर को क्या किया था? मरवा दिया था। तो आपका ऑप्शन ए जो है बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्रोफाइल यानी कि N H, N H P को समय समय पर प्रकाशित करेंगे। तो निम्नलिखित में कौन राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्रोफाइल यानी कि एनएचपी को समय समय पर प्रकाशित करने पर केंद्रीय स्वास्थ्य जो है आपका क्या रहे, खुफिया ब्यूरो रहे। तो आपका जो केंद्रीय स्वास्थ्य खुफिया ब्यूरो जो एनएचपी है समय समय पर क्या करेंगे, प्रसारित करेंगे। तो आपका ऑप्शन ए जो है बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर कि निम्नलिखित में कि निम्नलिखित में किस योजना का की उद्देश्य है कि राष्ट्र राष्ट्र के पर्यटन के विकास के लिए आध्यात्मिक केंद्र जो है सृजित करना है। आपका जो क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में किस योजना के उद्देश्य जो है राष्ट्र के पर्यटन विकास के आध्यात्मिक केंद्र सृजन करना है, तो आपका जो प्रसाद है, प्रसाद जो है आपका बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, निम्नलिखित में कपास के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है। निम्नलिखित में कपास के संबंध में कौन सा कथन नहीं है, तो भारत में जो है छोटे रेशे वाली कपास का सर्वाधिक उत्पादन होता है, ये बिल्कुल गलत है कि भारत के छोटे, भारत में छोटे रेशे वाली कपास का सर्वाधिक उत्पादन होता है, ये आपका सही नहीं है। तो आपका ऑप्शन ए ही बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है कि सहायक एनजी संबंधित है किससे, कि सहायक एनजी जो संबंधित है किससे संबंधित है, आपका जो रक्षा प्रौद्योगिकी है उसी से संबंधित है। क्या आपका सहायक सहायक एनजी जो है संबंधित है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि दोहा जो राजधानी है किसकी राजधानी है, तो कतर की राजधानी आपकी कहाँ है, दोहा कहाँ की राजधानी है, कतर की राजधानी जो है आपका दोहा है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर कि निम्नलिखित में कौन सा देश जो है बिम बिम्स्टेक का सदस्य नहीं है, तो आपका मालदीव जो है और मॉरिशस भी, मा, मालदीव और मॉरिशस भी बिमस्टेक का सदस्य नहीं है। तो आपका ऑप्शन डी जो है बिल्कुल करेक्ट है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि 1932 में अखिल भारतीय हरिजन संघ की स्थापना जो की थी एम के गांधी ने की थी। एम के गांधी ने क्या की थी, अखिल भारतीय हरिजन संघ की क्या की थी, स्थापना की थी। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि कणों के बीच जो आकर्षण बलों को बढ़ते क्रम में पदार्थों को व्यवस्थित करें। कि क्वेश्चन जो है कि पद कणों के बीच आकर्षण बलों को बढ़ते क्रम में, कि कणों के बीच आकर्षण बलों को बढ़ते क्रम में निम्नलिखित पदार्थों को व्यवस्थित करें। तो बढ़ते क्रम यानी कि हाइड्रोजन का सबसे कम होगा, उसके बाद दूध हाइड्रोजन से ज़्यादा होगा और दूध से ज़्यादा सबसे ज़्यादा क्या होगा, शर्करा का जो आकर्षण होगा सबसे अधिक होगा। तो आपका ऑप्शन डी जो है बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर कि भारत सरकार के, कि भारत सरकार के किस कार्यक्रम का उद्देश्य है चिन्हित क्षेत्रों में समग्र दृष्टिकोण को अपनाते हुए प्रौद्योगिकियों को विकसित करना और एकीकृत का, एकीकृत जो है करना है। तो आपका प्रौद्योगिकी जो विकास कार्यक्रम होता है उसी को अपनाते हुए प्रौद्योगिकरण को विकसित करना और एकीकृत करना है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, इस सही विकल्प को चुनिए। सही जो विकल्प है उसको आपको चुनना है। सही विकल्प को क्या करना है, चुनना है। तो आपका जो परिनि-, परा, पारि, परिनालिका के अक्ष के अनुदिश चलने वाले पर अपवर्तित रहता है, ये जो है सही विकल्प है कि परा पारनालिकाओं के अक्ष के अनुदिश चलने वाले क्या रहते हैं, वो परिवर्तित रहते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि न्यूगल्ट्रम मुद्रा जो है कहाँ की है? न्यूगुल्ट्रम मुद्रा जो है आपका भूटान की है। न्यूगुल्टम जो मुद्रा है वो कहाँ की है? भूटान की है। भारत का सबसे कि भारत के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की मात्रा का कितना प्रतिशत जो है नौ परिवहन के द्वारा होता है? अगला जो क्वेश्चन है कि भारत के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का कितना प्रतिशत जो है नौ परिवहन के द्वारा होता है? तो आपका जो है भारत के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की मात्रा का जो है नाइन्टी पर, नाइन्टी फाइव परसेंट जो है नौ परिवहन के द्वारा होता है। तो आपका नाइन्टी फाइव परसेंट जो है बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि भारत का, भारत का जो सबसे ऊंचा रेलवे पुल जो है किस नदी पर बना है? कि भारत का सबसे ऊंचा रेलवे पुल जो है वो आपका चिनाब नदी पे बना है। कि भारत का सबसे ऊंचा जो पुल है किस नदी पर बना है? तो आपका जो चिनाब नदी है उसी पर बना है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, अगला जो क्वेश्चन है कि महारानी एलिजाबेथ जो थे द्वितीय, महारानी एलिजाबेथ द्वितीय जो थे जिनका हाल ही में निधन हुआ, वो कितने, वे जो है ने कितने वर्षों तक क्या किया था, शासन किया था। कि ये महिला एलिजाबेथ जो है जिनका हाल ही में निधन हुआ था, कितने वर्षों तक आपका जो है शासन किया था? तो लगभग सत्तर वर्ष तक महारानी एलिजाबेथ ने क्या किया था, शासन किया था। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि पेटू आघात मत्स्य गोदीबाड़ा के रूप में विकसित किया गया, यह जो स्थित है कहाँ पे है? कि पेऊ आघाट मत्स्य गोदीबाड़ा के रूप में विकसित किया गया है, यह जो स्थित है वो आपका पश्चिम बंगाल में स्थित है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि बक्सर विद्रोह जो है संबंधित था, कि बक्सर विद्रोह जो है संबंधित था, तो बक्सर विद्रोह जो संबंधित था किससे? चीन से संबंधित था। आपका जो क्वेश्चन है कि बक्सर विद्रोह जो है संबंधित है किससे? चीन से संबंधित है।
अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि अगला जो क्वेश्चन है कि बिहार सोशलिस्ट पार्टी के जो है प्रथम अध्यक्ष कौन थे? कि बिहार सोशलिस्ट पार्टी के जो प्रथम अध्यक्ष थे आपका जो आचार्य कृपलानी थे जो है वो सोशलिस्ट पार्टी के क्या थे? प्रथम अध्यक्ष थे। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि सैंधव लिपि की सैंधव लिपि की जो लेखन होती है किस दिशा में होती है? तो सैंधव लिपि की जो लेखन होती है वो दाहिने से क्या कहाँ पे होती है? बाहिने की ओर होती है। सैंधव लिपि को लेखन दिशा कौन सी है? तो दाहिने से या बाएं से दाहिनी ओर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर कि सिंधी भाषा को कि सिंधी भाषा को आठवीं अनुसूची में कब जोड़ा गया था? कि सिंधी भाषा को आठवीं अनुसूची में कब जोड़ा गया था? तो आपको आपका जो उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी है उसी समय जो है संविधान की आठवीं भाषा को जो है कब जोड़ा गया? सिंध भाषा को आठवीं अनुसूची में जोड़ा गया था तो उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर कि संगम साहित्य में व्यापारी वर्ग जो है जाना जाता है। तो संगम साहित्य में जो व्यापारी वर्ग जाना जाता है किस नाम से आपको जाना जाता है? तो संगम साहित्य में व्यापारी वर्ग जो जाना जाता है आपका बेनिगर के नाम से जाना जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि पश्चिमी पाकिस्तान के साथ स्वतंत्रता की लड़ाई करने वाले पूर्वी पाकिस्तान की सशस्त्र सेना सेना का नाम क्या है? कि पश्चिमी पाकिस्तान के साथ स्वतंत्रता की लड़ाई लड़ने वाली पूर्वी की सशस्त्र सेना का जो नाम था उसे क्या कहते हैं? तो सशस्त्र सेना का जो नाम था मुक्ति वाहिनी आपका उस सशस्त्र सेना का नाम था। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि नेपाल के पहले निर्वाचित जो है प्रधानमंत्री कौन थे? कि भारत में नेपाल के पहले निर्वाचित जो प्रधानमंत्री थे आपका विश्वेश्वर प्रसाद कोइराला। कौन थे? विश्वेश्वर प्रसाद आपका जो कोहिला है, विश्वेश्वर प्रसाद, विश्वेश्वर प्रसाद जो है आपका उसका नाम है विश्वेश्वर प्रसाद कोइराला, उसका व्यक्ति का नाम है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि नेपाल के सबसे पहले जो है निर्वा-, निर्वाचित प्रधानमंत्री कौन थे? कि नेपाल के पहले निर्वाचित प्रधानमंत्री कौन थे? कि भारत नेपाल के पहले जो है निर्वाचित प्रधानमंत्री जो थे वो विश्वेशक विश्वेश्वर जो है प्रसाद कोइराला है। तो आपका ऑप्शन डी जो है बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि अपच के उपयोग के लिए निम्न में से किस प्रकार की दवाओं का उपयोग किया जाता है? कि अपचा वो अपच में उप, उपचार के लिए निम्न में से कौन सी किस प्रकार की दवाओं का उपयोग किया जाता है? तो अम्ल तत्वनाशक का उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों बिहार एसएससी के बारहवें एपिसोड प्लेटफॉर्म का जो है वीडियो जो है समाप्त होता है। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर अपने दोस्तों को शेयर जरूर कीजिएगा। अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद।